दोस्तों, आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं समय और दूरी का नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन है। देखिए, हम लोग पहला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दिया है, स्थान ए पर एक सिपाही खड़ा था, उससे 500 मीटर दूरी पर स्थान बी एक चोर उसे देखता है और आगे की ओर 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागता है। उसी क्षण सिपाही 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उसका पीछा करता है। तो ए दिया है, सिपाही चोर को कितने समय में पकड़ लेगा और सिपाही अपने स्थान से कितनी कितनी दूरी पर चोर को पकड़ेगा। तो देखिए, पहला ज्ञात करना है समय, मतलब कि टी ज्ञात करना है, उसके बाद मुझे दूरी ज्ञात करना है। ये दो चीज़ मुझे ज्ञात करना है। अब देखिए, हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए, यहाँ दिया है ए और बी। ए जो है, ए से सिपाही, ए सिपाही यहाँ खड़ा है, यहाँ से क्या है 500 मीटर की दूरी, ये दूरी जो है 500 मीटर की है, ठीक, ये 500 मीटर की दूरी है। उसके बाद देखिए, ये बी है, ए से बी तक की दूरी 500 मीटर है। अब देखिए, बी ये चोर है, यहाँ बी चोर यहाँ है और सिपाही यहाँ है, और ये चल रहा है 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तो सिपाही की चाल है 20 किलोमीटर, 20 किलोमीटर प्रति घंटा, प्रति घंटा की चाल, ये सिपाही की चाल है। और चोर की चाल क्या है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 15 किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो गया। देखिए, सिपाही तेज़ से चलेगा तभी तो चोर को पकड़ेगा, तो ये 15 किलोमीटर चोर भाग रहा है और सिपाही दौड़ रहा है। तो देखिए, ये तो पहले ये यहाँ तक चलेगा, यहाँ तक पहुँचेगा एक घंटे में। अगर ये चलता है कुछ किलोमीटर, ये 20 किलोमीटर चलेगा और ये 15 किलोमीटर के हिसाब से चलेगा, तो ये ज़्यादा चलेगा तभी तो पकड़ेगा, इधर कहीं पकड़ेगा आगे चल के। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब सॉल्व करेंगे। तो समय बराबर होता है, समय, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, स्पीड। दूरी कितना है, ये 500 मीटर है, ये दूरी क्या है 500, ये लिखेंगे बराबर दूरी करके 500 मीटर। और चाल क्या है, तो सापेक्ष चाल में दोनों चालों का अंतर होता है, एक ही दिशा में जा रहे हैं ना, चोर पकड़ेगा एक ही दिशा में जाएगा, इन दोनों का अंतर ज्ञात करेंगे। 20 और 15 का अंतर कितना होगा, 5 किलोमीटर प्रति घंटा, ये किलोमीटर प्रति घंटा है, ये मीटर, ये 500 मीटर है, मीटर को किलोमीटर में चेंज करेंगे तो 1000 से भागे 1000 करना पड़ेगा। नीचे हम तो नीचे यहाँ लिखेंगे गुणे 1000, ये हो गया। अब देखिए, एक हज़ार हो गया। अब देखिए इसको भाग देंगे, एक जीरो से दो जीरो, एक जीरो से दो जीरो, ये कटा तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, तो समय हो गया टी बराबर हो जाएगा एक बटे दस, एक बटे दस घंटा, ये समय हो गया। समय को अगर मिनट में चेंज करना है, ये एक बटे दस को अगर मिनट में चेंज करेंगे तो बराबर करके लिखेंगे टी बराबर एक बटे दस गुणे साठ, ये हो गया, एक जीरो से एक जीरो गया, तो टी बराबर समय हो जाएगा छः मिनट, ये आया छः मिनट, समय छः मिनट, यही आपका उत्तर है, ये समय आ गया, ठीक है। अब मुझे निकालना है दूरी, दूरी ज्ञात करना है। दूरी ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे हम, तो दूरी बराबर होता है, दूरी बराबर होता है चाल इंटू समय, ये होता है। तो डी बराबर होता है स्पीड क्या है, तो क्या सिपाही अपने स्थान से, सिपाही से पूछ रहा है, सिपाही यहाँ बीस किलोमीटर प्रति घंटा है, बीस किमी, किमी बीस किलोमीटर प्रति घंटा है, ये इसकी चाल गुणे समय क्या है, एक बटे दस, एक बटे दस घंटा है ना, तो एक बटे यहाँ लिख लेंगे दस घंटा, ठीक। ये हावर, ये घंटा है, ये घंटे से ये घंटा, ये घंटा से ये घंटा कट गया, तो ठीक, ये दस घंटा से ये, ये घंटा से घंटा कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो डी बराबर आ जाएगा आपका, देखिए डी बराबर डिस्टेंस बराबर हो जाएगा दो किलोमीटर, दो किमी, यही आपका उत्तर है, ठीक है। इस प्रकार से पहला क्वेश्चन सॉल्व होता है। थोड़ा क्वेश्चन लंबा है, आप लोग वीडियो को एकदम ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक कुत्ता 260 मीटर दूरी पर बल्ली बिल्ली को देखता है, बिल्ली तुरंत 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से भागी, उसी क्षण कुत्ता 25 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से उसे पकड़ने के लिए दौड़ता है। बताइए ए कुत्ता बिल्ली को कितने देर में पकड़ लेगा, मतलब कि पहला पूछ रहा है समय, टी ज्ञात करना है, फिर कह रहा है कि बिल्ली के स्थान से कितनी दूरी पर कुत्ता उसे पकड़ेगा, तो यहाँ दूरी, यहाँ दूरी ज्ञात करना है, ठीक। ये देखिए अब हम यहाँ लिखेंगे, ये देखिए ये चित्र बनाएंगे एक आप लोग को समझाने के लिए। देखिए ये है डॉग, डॉग कुत्ता कितना, ये डॉग है और, और ये है कैट बिल्ली, ठीक। डॉग जो है 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहा है, दौड़ता है, तो इसको लिखेंगे 25 किलोमीटर, 25 किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद देखिए ये बिल्ली जो है 12 किलोमीटर प्रति घंटा, ये क्या है 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है बिल्ली। अब इनकी दूरी जो है 260 किलोमीटर है, ये 260 मीटर है, ये इनकी डिस्टेंस, ठीक, ये हो गई। अब देखिए सापेक्ष चाल में दोनों चालों का अंतर होता है, तो समय बराबर होता है, तो यहाँ लिखेंगे हम समय बराबर टी बराबर दूरी, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल ये होता है। तो यहाँ लिखेंगे टी बराबर दूरी कितना है 260 मीटर, तो यहाँ हो जाएगा 260 मीटर बटे चाल क्या है, दोनों चालों में एक ही दिशा में जाएंगे तभी पकड़ेगा ना, तो इधर आगे जाएगा, एक ही दिशा में जाएगा चाल घटेगा। सापेक्ष चाल में बारह पच्चीस में से बारह घटाएंगे, पच्चीस में से बारह घटाएंगे तो हो जाएगा आपका, आ जाएगा तेरह, ये हो जाएगा तेरह किलोमीटर, ये तेरह किलोमीटर प्रति घंटा, ये किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। अब देखिए ये मीटर है, मीटर को अगर मीटर को किलोमीटर में चेंज करेंगे तो एक हज़ार से भाग देना पड़ेगा, ठीक, ये हो जाएगा। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो गया, तेरह एक कम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, ये हो गया। अब देखिए दो से इससे भाग देंगे तो दो एक कम दो, दो पंजे दस पचास, ये हो गया। अब देखिए टी बराबर आ गया आपका, टी बराबर आ गया एक बटे पचास घंटा। घंटा को वो मिनट में चेंज करने के लिए साठ से गुणा हो जाएगा। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो ये गया तो हो गया टी बराबर आया पाँच बटे छः, समय बराबर हो जाएगा टी बराबर छः बटे पाँच। ये छः बटे पाँच क्या हो गया मिनट, छः बटे पाँच जो है छः बटे पाँच मिनट है। मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए फिर साठ का गुणा करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा पाँच एक कम पाँच, पाँच बारह में साठ, ये हो गया। तो टी बराबर हो जाएगा, टी बराबर हो जाएगा गुणा कर देंगे बारह छंग बहत्तर, बहत्तर हो गया सेकेंड, बहत्तर सेकेंड। इस प्रकार से ये एक उत्तर आ गया। ये कुत्ता कितने देर में पकड़ लेगा, तो बहत्तर सेकेंड में पकड़ लेगा। अब देखिए बिल्ली का स्थान कितनी दूर से कुत्ते को पकड़ेगा। देखिए अब हमें बिल्ली के स्थान से कुत्ते को, कुत्ते की दूरी, कुत्ते को उसे कितने, उसे पकड़ेगा, कितनी दूरी पकड़ेगा। देखिए अब इसको हम ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, दू, दूरी बराबर होता है, दूरी बराबर होता है, एक उत्तर ये है, आंसर ये हो गया, समय बहत्तर सेकेंड, तो दूरी बराबर होता है speed into time, speed into time. Speed क्या है, स्पीड है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो यहाँ लिखेंगे पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो गया। और समय क्या है बहत्तर सेकेंड, बहत्तर, ये बहत्तर सेकेंड हो गया ना, ये बहत्तर सेकेंड हो गया। और ये किलोमीटर प्रति घंटा है, पाँच बटे अठारह से गुणा करेंगे तो मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब देखिए अठारह कम अठारह, अठारह छः बहत्तर, ये हो गया। तो इसको पाँच चौ बीस हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा पच्चीस गुणे बीस, ठीक, ये हो गया। तो डी बराबर हो जाएगा आपका, डी बराबर पच्चीस दूना पचास, डबल जीरो, दूरी बराबर हो गया पाँच सौ मीटर, पाँच सौ मीटर, ये आपका उत्तर है, ठीक है। इस प्रकार से ये क्वेश्चन सॉल्व होता। अगर देखिए बिल्ली से दूरी पूछता, अगर ये बिल्ली से दूरी पूछता कितना दूर में पकड़ लेगा, तो हम क्या करते, तो देखो हम इसको भी बता देते हैं। कैट, सी ए टी, कैट की दूरी, बिल्ली की दूरी अगर पूछता तो देखिए कैसे ज्ञात करेंगे हम। तो हम 500 जो आया है, 500 जो दूरी आया है, 500 मीटर में 260 हम घटा देते, 260 हम घटा देते, ठीक। इसमें से इतना घटाते तो 240, 240 बिल्ली की दूरी हो जाएगी 240 मीटर, ठीक। जो भी पूछता हम ऐसे ज्ञात कर लेते। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दो व्यक्ति एक स्थान से क्रमशः आठ किलोमीटर प्रति घंटा तथा दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलते हैं। यदि पहला व्यक्ति गंतव्य तक जाने में उस दूसरे व्यक्ति से तीस मिनट अधिक समय ले तो उनके द्वारा चली गई दूरी ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये दिया है आठ किलोमीटर प्रति घंटा एक चाल है और दूसरा है दस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है। तो स, तो हम टी बराबर होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, ये सूत्र होता है। तो देखिए अगर दूरी को हम यक्स मान लें तो यक्स तो लिखेंगे हम यहाँ, देखिए दूरी को यक्स मान लेते हैं, यक्स बटे समय क्या, स्पीड क्या है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ये आठ किलोमीटर प्रति घंटा। फिर देखिए ये दूरी दिया है, ये चाल दिया है दस किलोमीटर, तो अगला करेंगे यक्स बटे दस किलोमीटर प्रति घंटा। और दूसरे व्यक्ति से तीस, तीस मिनट अधिक लेता है, तो अधिक के लिए हम माइनस लगाएंगे, बराबर करके लिखेंगे एक बटे तीस, ठीक। अब इसको हम सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे हम, देखिए आठ और दस का एलसीएम लेंगे, आठ और दस का एलसीएम हो जाएगा चालीस, ये हो गया। तो आठ पंजे चालीस, ये हो जाएगा पाँच यक्स माइनस दस से भाग देंगे तो दस चौक चालीस, ये ऊपर गुणा हो जाएगा तो चार यक्स हो जाएगा, चार यक्स बराबर एक बटे तीस, ये हो गया। अब देखिए तो इसमें से ये, ये पाँच एक्स में से एक एक्स घट गया, घट गया तो केवल कितना एक्स बचा, केवल यक्स बचा। यक्स बराबर हो जाएगा, इधर गुणा हो जाएगा, इधर गुणा होगा तो ये बीस का ऊपर गुणा हो जाएगा, तो हो जाएगा ये चालीस एक कम चालीस, चालीस बटे तीस, ये हो गया। देखिए तीस मिनट है, अगर तीस मिनट को अगर हम घंटे में चेंज करेंगे तीस बटे साठ हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो गया, तीन बटे दो, एक बटे दो, तो अर्थात ये बराबर करके इसके स्थान पर हम एक बटे दो लिख सकते हैं, इसके स्थान पर एक बटे दो लिख सकते हैं। देखिए यहाँ एक बटे दो लिख लेंगे, ठीक, यहाँ तीस नहीं लिखेंगे, एक बटे दो लिख लेंगे। अब देखिए ये दो से कट जाएगा, दो दूनी चार, ये बीस, तो यक्स बराबर आ जाएगा, यक्स बराबर बीस, यक्स बराबर बीस किलोमीटर।
यक्स बराबर बीस किमी, यही आपका उत्तर है, ठीक है। इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है। हमें सॉल्व करना था ये तीस मिनट जो है इसको घंटे में चेंज करना चाहिए था। तीस मिनट का होता है आधा घंटा, तो एक बटे दो घंटे ये आधा घंटा हो जाता, तो यहाँ इसके तीस के स्थान पे हम सीधा एक बटे दो लिख लेंगे, ठीक है। यक्स बराबर हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे, ये जीरो नहीं है ये दो है, ठीक है। दो से भाग देंगे केवल बीस, ये जो बीस आया है बीस किलोमीटर, यही आपका उत्तर है।